दोस्तों, कचरा चाहे मन का हो या फिर आसपास की जगह का, दोनों ही हमारे मन के स्वास्थ्य के लिए और वातावरण के स्वास्थ्य के लिए खराब ही होता है। हाल ही में जारी की गई Plastic Overshoot Day रिपोर्ट के अनुसार भारत में कचरे की स्थिति यानी प्लास्टिक कचरे की स्थिति के बारे में व्याख्या सहित बताया गया है और बताया गया है कि भारत में प्लास्टिक का जो कचरा है वो लगातार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। तो सेशन शुरू हो उसके पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूँगी। मैं चाहती हूँ कि सेशन को देखा जाए तो सिर्फ एज अ नॉलेजेबल ना देखा जाए, मैं चाहती हूँ कि थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा आप लोग भी प्रण ले लें कि क्यों ना हम प्लास्टिक को कम से कम यूज़ करें और अगर यूज़ करते हैं तो उस प्लास्टिक का यूज़ करें जो रीयूज़ हो सकता है, और अगर संभव है कि आप प्लास्टिक का उसका दूसरा स्कोप भी ढूंढ सकते हो, दूसरा विकल्प भी ढूंढ सकते हो, तो आप उस विकल्प का यूज़ करें। हमें अपने दैनिक जीवन में कोशिश करनी चाहिए कि हम कम से कम प्लास्टिक का यूज़ करें ताकि आगे आने वाला भविष्य और हमारा खुद का भविष्य बच सके। क्योंकि आप सभी को पता है कि प्लास्टिक से वातावरण तो दूषित होते ही होता है, लेकिन प्लास्टिक से उसके केमिकल्स पर जब आप खाना डालते हो, गर्म खाना स्पेशली डालते हो, तो वो आपके बॉडी के लिए, आपके शरीर के लिए भी बिल्कुल भी स्वास्थ्यकर नहीं होता है। स्पेशली छोटी छोटी पन्नियों में, पॉलीथीन्स में जब गरम गरम चाय डाल करके आप लोग थर्माकोल के और प्लास्टिक के कप्स में पीते हो तो वो आपकी जान के लिए, आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही खतर खतरनाक होता है, सही नहीं होता है। तो सेशन शुरू करने के पहले आप लोग छोटे-छोटे प्रण ले सकते हो कि आप अपने डेली रूटीन लाइफ में प्लास्टिक का यूज़ कम करोगे। बाकी रिपोर्ट्स क्या बता रही है, प्लास्टिक की स्थिति क्या बता रही है, ये सारी चर्चा हम देख ही लेंगे। भारत दुनिया में शीर्ष कुप्रबंधित कुप्रबंधित है ना, बहुत खराब मैनेजमेंट का प्लास्टिक अपशिष्ट उत्पादक देशों में इसे एक बन गया है। हमारे पास प्लास्टिक वेस्टेज बहुत ज़्यादा है जिसका मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं किया गया है। ये रिपोर्ट व्यवस्थित तरीके से जानकारी दे रही है। आप लोग अगर WiNNERS Institute के टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप लोग भी इस चैनल से जुड़ सक जुड़ करके आप सारी कक्षाओं के पीडीएफ ले सकते हैं। Plastic overshoot day report 2023 अभी जारी की गई है अप्रैल 2024 में। इसके संबंध में कुछ महत्वपूर्ण डाटा जारी किया गया है और व्यवस्थित तरीके से हर एक देश के बारे में बताया गया है कि माह दर माह, दिन प्रतिदिन उन्होंने प्लास्टिक का किस प्रकार से उपयोग किया है और उसके अपशिष्ट का किस प्रकार से मैनेजमेंट किया है। अगर हम देखते हैं कि इस रिपोर्ट को जारी किसने किया है तो दोस्तों स्विट्जरलैंड के गैर लाभकारी नॉन प्रॉफिटेबल ग्रुप ने यानी ईए ने, जिसका अर्थ है एक्शन, की हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत दुनिया के शीर्ष 12 ऐसे देशों में है से एक है जिस जो पृथ्वी के 60% कुप्रबंधित प्लास्टिक कचरे के लिए जिम्मेदार है। आप इस डाटा को देख करके अगर आप चौंके नहीं हैं तो चौंक जाइए और आप कहें कि सरकार पर अपना गुस्सा निकालें और प्रशासन पे निकालें, तो सबसे पहले हमें अपने पे निकालना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि ये जो 60% कुप्रबंधित प्लास्टिक है उसकी सुधार हम खुद से कर सकते हैं। पर रिपोर्ट ये बता रही है कि भारत 12 देशों की लिस्ट में शामिल है जिसका 60%, पृथ्वी का 60% प्लास्टिक अपशिष्ट ठीक तरीके से डिसॉल्व नहीं किया जा रहा है। Plastic Overshoot Day 12 अप्रैल 2024 को EA Earth Action द्वारा जारी की गई है, जिसकी रिपोर्ट के अनुसार भारत की प्लास्टिक की स्थिति और भी अन्य देशों की प्लास्टिक की स्थिति को बताया गया है। चाहे बीचेस में जाएंगे तो बॉटल वहीं पे छोड़ देंगे, पर्यटन स्थलों पर जाएंगे तो प्लास्टिक रैपर वहीं छोड़ देंगे। मतलब हमने अपनी पूरी कसर ठान ली है कि किस प्रकार इतनी सुंदर सी पृथ्वी, इतने सुंदर से भारत को, इतने सुंदर से भारतीय मानचित्र को हम प्लास्टिकों से कैसे भर दें। कोशिश की जानी चाहिए कि इसका प्रयोग कम से कम किया जाए। यह स्विस गैर लाभकारी EA Earth Action की Plastic Overshoot Day Report के अनुसार भारत में विश्व स्तर पर प्रति व्यक्ति प्लास्टिक अपशिष्ट उत्पादन दर सबसे कम है। ठीक है, साथ ही साथ हालांकि 2021 के बाद से वैश्विक प्लास्टिक अपशिष्ट उत्पादन में 7.11% की वृद्धि हुई है। इस वर्ष अनुमानित दो, 220 मिलियन टन प्लास्टिक कचरा हमारी भारत में यानी हमारी पृथ्वी पर उत्पन्न हुआ है, क्योंकि लोग बड़े हैं और लोगों ने फिर प्लास्टिक के उत्पादन में कोई कसर नहीं छोड़ी है, चाहे वह जानवर हो चाहे वह भौगोलिक क्षेत्र हो, सभी सभी प्लास्टिक के कारण नष्ट होते जा रहे हैं और हम उतना ही प्लास्टिक का प्रयोग उपभोग करते जा रहे हैं। भारत को कम अपशिष्ट उत्पादक प्रदूषक के रूप में वर्गीकृत किया गया है, लेकिन 2024 में 7.4 मिलियन टन कुप्रबंधित कचरा होने का अनुमान है, जो कि ऐसा बताया जा रहा है कि अब तक का सबसे उच्च अनुमान होगा प्लास्टिक के उत्पन्न का। तो अभी से बता दिया, इस अनुमान को खत्म कर सकते हो कम से कम प्लास्टिक यूज करके। दुनिया के 60% कुप्रबंधित प्लास्टिक कचरे के लिए चीन, भारत, अमेरिका, ब्राजील सहित 12 देश जिम्मेदार हैं। भारत द्वारा पर्यावरण जलमार्गों में बड़ी मात्रा में माइक्रोप्लास्टिक, सूक्ष्म प्लास्टिक और रासायनिक योजक जारी करने की उम्मीद की जा रही है। प्रति व्यक्ति प्लास्टिक कचरा उत्पादन के मामले में बेल्जियम शीर्ष पर है, मतलब बेल्जियम में पर पर्सन सबसे ज्यादा प्लास्टिक उत्पादन किया जा रहा है, और जबकि ओमान जो है वो प्रबंधन कुप्रबंधन प्लास्टिक कचरे के मामले में सबसे आगे है। तो क्या आप इंतजार कर रहे हो हम पहले स्थान पर आ जाए, या फिर हमें इस प्लास्टिक के उत्पादन और उसके कुप्रबंधन में अपने आप को पीछे हटाना होगा? तो बेल्जियम और ओमान अभी आपके सामने आंकड़ों में है, हमें देखना होगा कि भविष्य इसके किस अनुसार आगे बढ़ रहा है। रिपोर्ट में, इस रिपोर्ट में बहुत अच्छे से चर्चा यह की गई है कि अप्रैल 2024 तक, ठीक है, दुनिया की लगभग आधी आबादी उन क्षेत्रों में रह रही होगी जहां प्लास्टिक कचरा इसे प्रबंधित करने की क्षमता से अधिक है। जनता से ज्यादा प्लास्टिक कचरा होने वाला है दोस्तों, देख लो भैया क्या करना है। साथ ही साथ जहां प्लास्टिक कचरा इसे प्रबंधित करने की क्षमता से अधिक है, और रिपोर्ट में प्लास्टिक प्रदूषण संकट से निपटने के लिए प्लास्टिक उत्पादन में आक्रामक रूप से कटौती करनी होगी, बेहतर अपशिष्ट प्रबंधन की आवश्यकता पर जोर दिया जाना चाहिए। तो प्लास्टिक उत्पादन की कटौती तभी होगी जब हम प्लास्टिक की मांग कम करेंगे और प्लास्टिक का उत्पादन अगर हो भी रहा है और हमारे पास तक अगर वो प्लास्टिक आ रहा है तो सबसे पहला तरीका ये होगा कि उसका प्रबंधन, जो अपशिष्ट आया उसका अच्छे तरीके से मैनेजमेंट कर दिया जाए, है ना, रीयूज, बायोडिग्रेडेबल और नॉन डिग्रेडेबल की ओर इसको ले जाया जाए। क्या होता है कि हम खाद्य पदार्थ और प्लास्टिक को दोनों मिला देते हैं और वो अपशिष्ट प्रबंधन ठीक तरीके से नहीं हो पाता है, तो इस दृष्टि में हमें सोचना चाहिए। प्लास्टिक को दो मुख्य श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है, डिग्रेडेबल और नॉन डिग्रेडेबल। डिग्रेडेबल जो कि भूमि या फिर अपशिष्ट तरीके से प्रबंधित हो जाए और नॉन डिग्रेडेबल जिसको प्रबंधित करने में आपको सामान्य प्रक्रिया का यूज ना करना पड़े। प्लास्टिक ओवरशूट दिवस उस अपेक्षित दिन को संदर्भ संदर्भित करता है, क्योंकि अब हम इस डे को भी देखेंगे आखिरकार ये डे है क्या, कि जब उत्पन्न प्लास्टिक कचरे की मात्रा कचरा प्रबंधन प्रणाली द्वारा प्रबंधित की जाने वाली क्षमता से अधिक हो जाए। कि भाई कितनी टेक्निक्स अपना दो अपना दो, लेकिन जो हमने मैनेजमेंट प्रणाली तैयार की है उससे ज़्यादा जब प्लास्टिक उत्पन्न होने लगता है उस दिन को Plastic Overshoot Day मनाया कहा जाता है। तो जब प्लास्टिक ज़्यादा हो और प्रबंधन करने की तकनीक हो वह डे इस रूप में आएगा। रिपोर्ट के अनुसार इस 5 सितंबर 2024 तक, जस्ट आपके टीचर्स डे तक, दुनिया में प्लास्टिक कचरा प्रबंधन से ज्यादा प्लास्टिक कचरा उत्पन्न होने की संभावना है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि दुनिया लगभग आधी आबादी अप्रैल 2024 तक उन क्षेत्रों में रहेगी जहां पर लोग कम और प्लास्टिक प्रबंधित करने की क्षमता अधिक होगी। 23 अप्रैल को प्लास्टिक ओवरशूट दिवस तक पहुंचने की उम्मीद है भारत के, मतलब कि वही अब यहाँ पर प्रबंधन कम और प्लास्टिक ज्यादा होने की अनुमान है और ज्यादा दिन बचे नहीं है, 23 अप्रैल ही है। भारत में अगर रिपोर्ट की बात की जाए तो भारत पर रिपोर्ट की क्या क्या संदर्भ बताए गए हैं। भारत में प्रति व्यक्ति प्लास्टिक अपशिष्ट उत्पादन दुनिया में सबसे कम है, लेकिन भारत में प्रति व्यक्ति वर्ष प्लास्टिक उत्पादन जो बताया गया कि पर डे पर डे पर पर्सन कितना उत्पन्न करता है तो 8 किलोग्राम है। 2024 तक भारत में अनुमान अनुमानित किया गया है कि कुप्रबंधित है ना डिसमैनेजमेंटफुल कचरा जो है वो 7.4 मिलियन टन तक हो जाएगा और जो कि सबसे ज्यादा होगा। साथ ही साथ रिपोर्ट ने यह भी अनुमान लगाया है कि भारत में कुप्रबंधित प्लास्टिक कचरा चीन के पांचवें हिस्से और अमेरिका के एक तिहाई से भी कम होगा। पर हमें कंपेयर इन देशों के साथ नहीं करना चाहिए, यहाँ पर प्लास्टिक मैनेजमेंट हमारे कंपैरिजन में तो बहुत अच्छा ही है। रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि भारत में साल औसतन तीन लाख से टन माइक्रोप्लास्टिक पर्यावरण में और इकतीस हजार टन रासायनिक योजन जलमार्गों में छोड़े जाने का अनुमान है। भाई अगर आगे आने वाले पाप की गणना ही हमारे सामने है तो क्यों ना उसे सही समय पर रोक करके खत्म किए जाने का प्रयास किया जाए। तो दोस्तों हमें बहुत ध्यान से इस Plastic Overshoot Day report को देखना चाहिए कि यह क्या कैसी व्यवस्था है। तेईस अप्रैल या फिर पाँच सितंबर दो का वेट ना करते हुए आज ही इस रिपोर्ट को पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, आपके कंपटीशन एग्जाम में बिल्कुल पूछा जाएगा, सारी बातें पूछी जाएंगी, बेल्जियम भी पूछा जाएगा, ओमान भी पूछा जाएगा, लेकिन कुछ जानकारियां ऐसी होती है जो प्रतियोगी परीक्षा से परे होती है। यह वही जानकारी हमें प्रण लेना चाहिए कि प्रति व्यक्ति हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम प्लास्टिक का उपयोग कम से कम करें, और अगर प्लास्टिक का उपयोग कर भी रहे हैं तो उसके वेस्ट मैनेजमेंट का तरीका अपनाएं, क्योंकि ये पृथ्वी आपकी, जब आपको इतना सुंदर मौका मिला इस पृथ्वी पर रहने का, इतना अच्छा पल मिला इस पृथ्वी पर रहने का, तो क्यों ना हम अपने आसपास के वातावरण को इतना स्वच्छ बनाएं कि पृथ्वी को, और साथ ही साथ चूंकि भारत में अगर आप पैदा हुए हैं तो भारत में तो प्रकृति की ही पूजा की जाती है, चाहे वो पेड़ हो, नदी हो, तालाब हो, पहाड़ हो या फिर धरती हो, धरती माता है, तो क्यों ना हम उस धरती माता को प्लास्टिक के बोझ तले बोझ तले ना दबाएं, उसकी सुरक्षा करें। तो इस सेशन के साथ आप लोग एक एक प्रण ले लीजिए कि आप लोग कोशिश करेंगे कि छोटे छोटे दैनिक जीवन में सुधार के द्वारा ही आप प्लास्टिक का कम से कम उपयोग करेंगे। मैं मिलती हूँ आपको सुबह आठ बजे की करंट अफेयर्स की क्लास में। ये सेशन आपको नौ बजे सुबह द टेन मिनट शो के नाम से मिलेगा। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो और अगर आपने प्रण ले लिया है पृथ्वी को सुरक्षित रखने का, प्लास्टिक का कम उपयोग करने का, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मुझे खुशी मिलेगी कि सेशन कुछ ना कुछ थोड़े ही स्तर पर सार्थक सार्थक मिला। मैं मिलती हूँ आपको कल सुबह आठ बजे, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।